स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का हमारे चैनल Dk technical gya में। तो बहनों, आप लोगों के द्वारा काफ़ी सारे कमेंट पूछे गए थे कि poshan tracker App में गर्भवती महिला को धात्री महिला में हम लोग ट्रांसफ़र कर रहे हैं, लेकिन ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है। तो आज हम आप इसका आपको सोल्यूशन बतलाने वाले हैं कि कैसे आप लोग गर्भवती महिला को धात्री महिला में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चूँकि देखिए, जो पिछला अपडेट आया था 18.7.1, उस अपडेट के आने के बाद सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं को एक ही समस्या है कि गर्भवती महिला से धात्री महिला में ट्रांसफ़र कैसे करें। तो इसके लिए हमें यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरी को सबसे पहले ओपन कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पे प्रेग्नेंट वुमेन की कैटेगरी को ओपन करनी है। ओपन करने के बाद जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि किसी भी गर्भवती महिला को ट्रांसफ़र करने के लिए हमें सेवन मंथ, एट मंथ और नाइन मंथ की जो गर्भवती महिला हो जाती है, अगर उनका डिलीवरी हो जाता है तो हम लोग यहाँ से उनको माइग्रेट कर सकते हैं। माइग्रेट कैसे करना है, जैसे कि यहाँ पे जो थ्री डॉट का ऑप्शन दिया गया है, इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे एक नया पेज खुल के आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे अपडेट प्रोफाइल का ऑप्शन है, माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर का ऑप्शन है, add growth and nutrition details है, एड वैक्सीनेशन डिटेल्स है, बेनिफिशरी डेट का ऑप्शन है। तो यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो सेकंड वाला ऑप्शन है माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर, इस ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे कि इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सारे ऑप्शन यहाँ पे खुले हुए मिल जाएंगे। जैसे किसी कारणवश कोई भी बच्चा जो है कि मृत पैदा होता है या फिर अगर कोई किसी गर्भवती महिला का 20 वीक से पहले ही उसका डिलीवरी हो जाता है, तो उस कंडीशन में यहाँ से आप उसको इस poshan tracker App से उसको हटा सकते हैं। देखिए, एक चीज़ और आप लोगों को यहाँ पे बतलाना चाहूँगा माइग्रेट करने से पहले कि जैसे कि अगर आप किसी भी गर्भवती महिला को नाइन मंथ हो जाने के बाद उसको माइग्रेट नहीं करते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट होता है, यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे, यहाँ पे एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट से यानी कि उसका ज़्यादा दिन हो जाता है, उसको आप, आप लोग माइग्रेट नहीं कर पाते हैं। तो वो क्या है कि यहाँ पे आप लोग जो होम पेज पे देखते हैं नोटिफिकेशन आइकन, तो इसमें यहाँ पे वो लाभार्थी जो है कि इनएक्टिव हो जाएगी। अभी फ़िलहाल यहाँ पे हमारे poshan tracker App में ये जो लाभार्थी है उसका डिलीवरी अभी दो तीन दिन एक्स्ट्रा जा रहा है, लेकिन कुछ और दिन एक्स्ट्रा जाने के बाद यहाँ पे वो आपका जो लाभार्थी है यहाँ पे इनएक्टिव में दिखलाने लगेगा। तो ये समस्याएं अभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के साथ बनी हुई है, तो इसको बहुत ही जल्द सॉर्ट किया जाएगा, यानी कि बहुत ही जल्द इसको ठीक किया जाएगा। जैसे कि हमने poshan tracker App के टीम से भी बात किया तो उन्होंने बताया, कहा कि ये टेक्निकल इशू के कारण ऐसा आप लोगों को समस्याएं हो रही है।
बहुत जल्द ही आपका 24 से 48 आवर के अंदर जो आपका Poshan Tracker App है उसमें फिर से एक नया अपडेट आएगा, जिसमें कि आपकी सबसे पहले यही समस्या को ठीक की जा रही है। उन्होंने जो बताया हम आपको यहाँ पे बता दे रहे हैं कि 24 से 48 घंटे के अंदर ही आप लोगों को Poshan Tracker App में एक और नया अपडेट देखने को मिलेगा और बहुत जल्द ही आपकी ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाएगा। फिलहाल अभी आप किसी भी प्रकार से यहाँ पे आ, कोई एक्स्ट्रा काम करते हैं, जैसे कि इसको अनइंस्टॉल करके जो पुराना वाला वर्जन है उसको डाउनलोड करते हैं तो भी आपकी ये समस्याएं ठीक नहीं होगी। जैसे कि कोई ओल्ड वर्जन भी आप यहाँ से इंस्टॉल कर लेते हैं Poshan Tracker App का 18.7 या 18.5 जो पिछला ओल्ड वर्जन है उसको डाउनलोड करके और इंस्टॉल करेंगे तो वो फिर से आपको इसी नए अपडेट पे लेके आ जाएगा, जो 18.7.1 का जो अपडेट है उसी अपडेट पे लेके आ जाएगा और फिर से आपको ये समस्या देखने को मिल सकती है। तो फिलहाल के लिए आपको करना क्या है, थोड़ा सा धैर्य रखना है, बस आपको एक से दो दिनों के अंदर ये समस्याओं को ठीक कर दिया जाएगा। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन हो आप तक मिल जाए। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। आप लोगों का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक के लिए जय हिंद।